Dosto aj ke is video में हम लोग जानेंगे कि fuse जो होता है वह हमेशा हम सीरीज में ही क्यों लगाते हैं। जब भी आप देखते होंगे कि कोई भी जो हमारा स्टार्टर होता है या पंखा होता है या कोई भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट होता है, उसमें यदि fuse लगा हुआ है तो वह हमेशा सीरीज में ही लगा हुआ होता है, पैरलल में नहीं लगाया जाता है। कारण क्या होता है आज की इस video में हम लोग डिटेल में समझेंगे और हमेशा के लिए समझ जाएंगे, और इंटरव्यू में आपको क्या जवाब देना है वह भी आप अच्छे से समझ जाएंगे। तो आइए देखते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने दो फिगर बनाए हैं। पहला जो है हमारा सीरीज में मैंने लगाया है fuse को, और इसमें मैंने पैरलल में लगाया है fuse को। ठीक है, अब देखिए दोनों में क्या अंतर होता है। यहाँ पर देखिए, जब fuse हमने यहाँ पर लगा रखा है, अब फेस जो हमारा आया वह पहले किस में आया, fuse में आया। सबसे पहले वो fuse में आया, और fuse से जब हमारा फेस निकला तब हमारी मोटर में आया, और मोटर से घूम करके इस तरह से फिर न्यूट्रल को गया और हमारी सर्किट पूरी हो गई, मोटर हमारी चलने लगी। यहाँ पर क्या है कि जो भी करंट निकलेगा, जो भी करंट इस मोटर को में आएगा, कोई भी वोल्टेज आए चाहे करंट आए, कोई भी चीज आए, वह हमेशा fuse के माध्यम से ही आएगा। और fuse हमारा क्या होता है, सबसे कमजोर हिस्सा होता है पूरी की पूरी सर्किट का। fuse की परिभाषा ही यही होती है, किसी भी सर्किट का सबसे कमजोर हिस्सा ही हमारा fuse होता है। लेकिन अब यहाँ पर क्या है कि हमने यहाँ पर fuse जो है वह फेस वायर में कनेक्टेड है, और जो सप्लाई हमारी जो आ रही है, करंट कहाँ से आ रही है, हमारे fuse, फेस वायर से ही आ रही है। तो जब अब यहाँ से इस तरह से करंट निकलेगी और इधर इधर आई, तो रास्ता जो बन रहा है वो कौन सा, केवल एक ही एक रास्ता बन रहा है, दूसरा कोई भी रास्ता नहीं बन रहा है, केवल इस fuse के माध्यम से ही रास्ता हमारा बन रहा है, और वह मोटर के अंदर आकर के सप्लाई और वापस न्यूट्रल के पास चली जाती है। तो यह हो गई। इसमें क्या है, अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है मोटर में, शॉर्ट सर्किट होती है या हमारी अर्थ होती है मोटर, कोई भी कंडीशन में हमारी मोटर में ख़राब होती है, तो क्या होगा, जैसे ही मोटर मान लीजिए हमारा 10 एम्पियर की मोटर ले रही है, तो जैसे ही करंट बढ़ेगा मोटर का, तुरंत क्या होगा, अब fuse जो है आपने मान लीजिए 5 एम्पियर का लगा रखा है, अब मोटर का करंट बढ़ा, नॉर्मली कितना ले रही है, 5 एम्पियर ही मोटर हमारी ले रही है। किसी कारण से fuse अगर यहाँ पर, अ, जो हमारा करंट है मोटर का शॉर्ट सर्किट होती है या कोई भी प्रॉब्लम आती है, मोटर जाम होती है, कोई भी दिक्कत आती है, तो क्या होगा, 10 एम्पियर जैसे करंट बढ़ा तो 5 एम्पियर का ही fuse हमने लगा रखा है, तो यह सर्किट का सबसे कमजोर हिस्सा है, तो तुरंत हमारा fuse ओपन हो जाएगा और हमारी मोटर सेफ बच जाएगी। हो सकता है बैरिंग जाम हो उसकी, तो फिर हम इसको खोल करके इसकी बैरिंग को रिपेयर करके फिर से हम चला देंगे, तो हमारी मोटर बच जाएगी और किसी प्रकार की कोई दुर्घटना, कोई समस्या नहीं होगी या आग वगैरह नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि 5 एम्पियर का ही आपने fuse लगा रखा है। जैसे ही कोई प्रॉब्लम आती है, करंट बढ़ता है, तुरंत fuse हमारा ओपन हो जाएगा, क्योंकि रास्ता एक ही है, दूसरा कोई रास्ता नहीं है करंट का मोटर में आने के लिए, तो इसलिए मोटर हमारी सेफ की सेफ बच जाएगी। इस कंडीशन पर क्या है, देखिए हमने जो fuse तो लगाया है फेस वायर में ही, लेकिन उसके रास्ते हमने दो बना दिए हैं। एक रास्ता मोटर में करंट जाने का ये है और एक रास्ता ये है। वापस जाने का तो एक ही रास्ता है करंट, लेकिन यहां पर देखिए इस तरह से ये वापस जा रही है हमारी करंट। अब क्या हुआ, आपने फेस दिया तो यहां पर देखिए क्या हुआ कि करंट आ रही है यहां से भी और करंट आ रही है यहां से भी, तो यह पैरलल हो गया ना। यहां से दोनों दो ब्रांचों में हमारी करंट बढ़ जा रही है और यहां से भी करंट जा रही है और यहां से भी करंट जा रही है। अब यहां पर क्या हुआ, अगर हमारी मोटर करंट ज़्यादा लेती है, पाँच एम्पेयर की मान लीजिए अभी हमारी मोटर है और मोटर जाम होती है या कोई प्रॉब्लम आती है तो मोटर यदि ज़्यादा करंट लेती है तो क्या होगा, ये वाला तो fuse हमारा उड़ जाएगा। ठीक है, ये fuse मान लीजिए आपने पाँच एम्पेयर का यदि आपने fuse लगा रखा है तो ये fuse तो हमारा उड़ जाएगा, लेकिन इसके उड़ने से कोई प्रभाव पड़ेगा नहीं पड़ेगा, क्योंकि करंट का तो एक रास्ता ये भी है, तो करंट जो है हमारी वो इस रास्ते से चली आएगी। ठीक है, और मोटर हमारी चलती रहेगी। तो क्या होगा, मोटर हमारी जाम है, करंट इसका बढ़ा दस एम्पियर हुआ तो ये वाला तो fuse हमारा उड़ गया, लेकिन ये रास्ता हमारा बना हुआ है और मोटर क्या होगी हमारी, जल जाएगी। इसीलिए fuse हमेशा हम फेस वायर में ही कनेक्ट करते हैं और सीरीज में ही कनेक्ट करते हैं। पिछले video में मैंने बताया था कि फेस वायर में क्यों कनेक्ट करते हैं और इस video में आपको बता रहा हूं कि सीरीज में ही क्यों कनेक्ट करते हैं। सीरीज में इसीलिए कनेक्ट करते हैं क्योंकि इसमें जो करंट का मार्ग होता है, रास्ता होता है, वह एक ही होता है। यहाँ पर देखिए एक ही रास्ता है, दूसरा कोई भी रास्ता नहीं है करंट का इस मोटर में आने के लिए, इसलिए कोई भी प्रॉब्लम आने पे हमारा जो fuse है तुरंत ओपन सर्किट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, यदि आपका करंट बढ़ता है तो fuse में यदि लोड पड़ता है, fuse से ज़्यादा यदि करंट फ्लो होती है तो यह वाला तो fuse हमारा ओपन हो जाएगा, यह तो अपना पूरा काम करेगा। लेकिन करंट का एक रास्ता तो हमने, सप्लाई का एक रास्ता तो ये भी बना रखा है ना, इस रास्ते से करंट यहाँ से ऐसे आएगा और यहाँ से सीधे मोटर में आ जाएगा और वापस न्यूट्रल को चला जाएगा। तो ये रास्ता बन जाने से मोटर में सप्लाई लगातार आती रहेगी और हमारी मोटर जल जाएगी। और यहाँ पर मोटर में और कोई भी रास्ता नहीं है, इसीलिए यहीं पर सप्लाई ब्रेक हो जाएगी और यहाँ से आगे सप्लाई आएगी नहीं, तो यहाँ से मोटर हमारी बच जाएगी। अब पैरलल सर्किट बनाने से हमारी मोटर जो है वहीं पे जल जाएगी। तो मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और यदि आपको इंटरव्यू में इस चीज़ को पूछा जाता है तो आप बता सकते हैं कि इसमें करंट का रास्ता जो होता है, करंट का मार्ग, करंट का मार्ग एक होता है और इसमें करंट के मार्ग जो होते हैं कई होते हैं, जिसके कारण से जो हमारी मोटर की जो सुरक्षा होती है वो सुनिश्चित नहीं हो पाती है और इसमें मोटर की जो सुरक्षा होती है वो हमारी सुनिश्चित होती है fuse के कारण से। यहाँ पर fuse की जो सर्किट होनी चाहिए वो पूरी की पूरी सर्किट यहाँ पे हेल्दी का हेल्दी रूप से काम करती है और यहाँ पर क्या है, करंट का दूसरा रास्ता होने से मोटर को सप्लाई लगातार आती रहेगी और मोटर की सुरक्षा नहीं हो पाती है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा यह टॉपिक। तो आज के इस video में बस इतना ही, मिलते हैं नए video में। नमस्कार दोस्तों।